Hi everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये लुक जो मैंने क्रिएट किया था, अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे you know follow करते होंगे तो आप लोगों को पता होगा कि आ, ये वीडियो मैंने बनाया है आप लोगों के लिए। बिफोर एंड आफ्टर मैं यहाँ पे आप लोगों को शो कर रही हूँ किस तरीके से आप कलर करेक्शन कर सकते हैं, आप लोगों का makeup लॉन्ग लास्टिंग रहे, केकी ना लगे, मतलब फटा फटा ना लगे। तो आप ये देखिए मैंने आपको बिफोर एंड आफ्टर दिखाई। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करते हैं तो जल्दी से मुझे फॉलो कर लीजिए, वहाँ पर Anamika Joy Singh के नाम से ही है हैंडल। एनीवेज आज का वीडियो मैं स्टार्ट करती हूँ, ज़्यादा आपका टाइम ना लेते हुए। सबसे पहला जो हमारा स्टेप होता है गाइस, वो होता है स्किन को प्रिपेयर करना। जी हाँ, अगर आप अपने क्लाइंट के स्किन को प्रिपेयर नहीं करेंगे तो बिल्कुल भी अच्छा बेस नहीं बनेगा। आप पहले तो सबसे पहले क्लिनजिंग कर लीजिए अपने क्लाइंट के फेस की, उसके बाद अच्छे से you know moisturiser apply कर लीजिए आंखों के नीचे, चाहे उनकी ऑयली स्किन हो या ड्राई स्किन हो, मॉइस्चराइज़र लगाना तो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा। नेक्स्ट अब हम यहाँ पर सीरम अप्लाई करेंगे। सीरम इसलिए अप्लाई करा जाता है जिससे कि अगर क्लाइंट की अगर आपकी ड्राई स्किन है, इनफैक्ट दोस्तों अब विंटर आ चुके हैं तो विंटर्स में ज़्यादातर क्लाइंट्स की स्किन ना you know dry हो जाती है, तो आप लगा सकते हैं सीरम को, मॉइस्चराइज़र के बाद लगाते हैं सीरम। नाउ यहाँ पर मैं कलर करेक्शन करूँगी। कलर करेक्शन यहाँ पर मैं क्रायोलन की सुप्रा पैलेट से कर रही हूँ। आपको आज आपको थोड़ी मेरी आवाज़ ऐसी लग सकती होगी क्योंकि थोड़ा सा आज मैं डाउन हूँ, I mean थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं है आज मेरी। तो अभी आपने क्या करना है, यहाँ पे कलर करेक्शन करना है और इसमें हमने ऑरेंज कलर का इसलिए लगा रहे हैं, जहाँ जहाँ क्लाइंट के you know blackness होती है वहाँ वहाँ हम क्या करते हैं, ऑरेंज कलर से कलर करेक्ट करते हैं। ऐसा नहीं होता कि सीधे आपको you know foundation apply करना है, आपको पहले अपने क्लाइंट की स्किन को चेक करना है और जहाँ उनका ब्लैकनेस होगी वहाँ पे ऑरेंज से और जहाँ पिंपल्स होंगे वहाँ पे ग्रीन कलर के कंसीलर से कंसील करना है, यानी कि कलर करेक्ट करना है। नेक्स्ट अब आप यहाँ पर आ, क्या करेंगे कि क्लाइंट की ये जो ब्लेंड आप देख रहे हो कर, करने का तरीका, जो मेरे स्टूडेंट्स हैं सबको पता है कि मैं ब्यूटी ब्लेंडर से, डैब ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड करती हूँ और अच्छे से आपने ब्लेंड कर लेना है कंसीलर को। नेक्स्ट अब मैं यहाँ पर फॉरएवर 52 का शेड लिया है मैंने ज़ीरो सेवन, जो कि आप देख रहे हैं, एक पैलेट में निकाल लूँगी, ज़ीरो सेवन इसका शेड है। और मैंने एक और फाउंडेशन को मिक्स किया है, वो है makeup स्टूडियो का, और वो है शेड नंबर, उसका शेड है हनी। तो उन दोनों को मैंने मिक्स किया क्योंकि क्लाइंट का आपका जैसा फेस कलर होता है उस हिसाब से आपको you know कर, लग करना पड़ता है। तो कई बार मैं मिक्स एंड मैच करने पड़ते हैं फाउंडेशंस को, तो आपने पैलेट में इस तरीके से मिक्स एंड मैच करके आपने पूरे एक फ्लैट ब्रश की हेल्प से पूरे फेस पर हम अप्लाई कर देंगे। नेक्स्ट इसको भी मैं एक ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से टैप टैप करते हुए ब्लेंड कर लूँगी। ब्लेंड हमेशा आप ब्लेंडर से करेंगे तो बहुत अच्छे से you know blend होगा।
और नाउ यहाँ पर हाइलाइट्स पॉइंट्स को मैं यहाँ पे मैंने भी कंसीलर लगाया था, यानी कि अंडर आई एरिया पर। और ये देखिए कुछ इस तरीके से जॉ लाइन के ऊपर, नोज़ के ऊपर इस तरीके से मैं थोड़ा सा फेस को स्कल्प दिखाने के लिए, हाईलाइट दिखाने के लिए क्रायोलान का आइवरी शेड ले रही हूँ। और इसको भी मैं एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से, अगेन डैप ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से टैप टैप करके ब्लेंड कर लूँगी। नेक्स्ट अब मैं यहाँ पर मिस क्लियर का ट्रांसल्यूशन पाउडर लिया है मैंने और मैंने जहाँ पर अभी कंसीलर लगाया था ना, वहाँ वहाँ पर मैं जिससे कि मेरा कंसीलर सेट हो जाए। और makeup इंडस्ट्री के लैंग्वेज में इसको हम बेकिंग बोलते हैं, जिससे कि कोई भी क्रीज लाइन नहीं आएंगी ऐसा करने से। तो यहाँ पर मैंने लगा दिया है पाउडर। और अब जब मैं आई makeup स्टार्ट करूँगी ना फ्रेंड्स, उसमें मैं क्या करने वाली हूँ कि इस तरीके से you know मैं अप्लाई कर लूँगी कंसीलर और अगल जो साइड में आईज़ के कॉर्नर्स पर मैंने टेप अप्लाई कर लिया है। ऐसा करने से कंसीलर, सबसे पहले बता दूँ कि कंसीलर जब आप आईज़ के ऊपर अप्लाई कर लेते हैं, जब आप आई शेडो लगाने से पहले, तो कंसीलर एक तो आई आई शेडो का कलर बहुत अच्छा आता है, है ना। उसके बाद मैं इसी कंसीलर के ऊपर हल्का सा ट्रांसल्यूशन पाउडर को भी लगा दूंगी, जिससे कि कोई भी अगेन आईज़ के ऊपर क्रीज लाइन नहीं आएंगी। और टेप लगाने से, अगल बगल टेप लगाने से ये फ़ायदा है कि आ, बहुत अच्छे से आपका आई शेडो, मतलब अगर आप बिगिनर भी हैं ना, तो भी आपका आई शेडो बहुत अच्छे से अप्लाई हो जाएगा। मैं एक आई शेडो फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से सबसे आ, ये जो लाइट ब्राउन शेड होता है ना, वो लगाना स्टार्ट कर रही हूँ। ये जो आई makeup है ना, बहुत ही इजी तरीके से मैं आप लोगों को बता रही हूँ और बहुत आसानी से आप कर सकते होंगे अगर आप इस तरीके से करेंगे तो। तो यहाँ पर मैंने क्या किया कि लाइट ब्राउन शेड को लेते हुए उसको मैं you know develop करना स्टार्ट करूँगी और सब आउटर कॉर्नर्स पे हल्का सा वी बनाने का ट्राई करूँगी। और मैंने ये शेड लिया है शिवाना की पैलेट से, ये वाला ब्राउन शेड। तो आप देख रहे होंगे कि सबसे पहले मैं आउटर कॉर्नर्स पे अप्लाई कर रही हूँ, है ना, और उसको इस तरीके से ब्लेंड कर रही हूँ। एंड उसके बाद मैं इसको थोड़ा सा ब्लेंडिंग ब्रश को इन एंड आउट की तरह ऐसे लगा अप्लाई करती हूँ। तो आप लोगों को समझ आ रहा होगा। गाइस मैं आप लोगों को बता दूं कि जितने अच्छे से you know आप लोग makeup देखोगे ना, उतने ही अच्छे से आप लोगों को समझ में आएगा, ठीक है। इस तरीके से हमने कर लेना है और इस तरीके से मैं ब्लेंड करती जाऊंगी जब तक कि मुझे मेरा मतलब जिस हिसाब से मुझे करना है उतना डिज़ायर्ड कलर नहीं मिलता है। अब मैं क्या करूँगी, हल्का सा आउटर we पे अगेन थोड़ा सा ब्राउन सेम वही कलर को और ज़्यादा अप्लाई करूँगी और अच्छे से उसको you know blend करूँगी। और थोड़ा सा मैंने इसी ब्राउन शेड को you know जो इनर पार्ट होता है ना, हमारे अंदर का जो इनर पार्ट होता है वहाँ पर भी अप्लाई कर लूँगी कुछ इस तरीके से, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। थोड़ा सा मैंने फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता है इसीलिए। तो थोड़ा सा आपको भी इसी तरीके से समझना है, जितना आप makeup में प्रैक्टिस करेंगे ना गाइस, उस हिसाब से आपका बहुत अच्छा makeup होगा। तो you have to practice a lot.
नेक्स्ट अब मेरे पास ये कैमलिन का एक सिंगल शेड है, हल्का सा ब्राउनिश टच में है कॉपर, और वो मैंने सेंटर ऑफ the eyes पर अप्लाई कर दिया। और उसके बाद अप्लाई करने के बाद हल्का सा अगेन इन एंड आउट की तरह जैसे किया। और मुझे भी आ, मुझे थोड़ा सा और ग्लिटर्स में चाहिए था तो मैंने हल्का सा आ, ये मेरी जो ब्यूटी ग्लेजेट की पैलेट है उसमें ग्लिटर ब्राउन शेड है, वो कॉपर शेड कह सकते हो आप, वो अप्लाई कर दूंगी सेंटर ऑफ the eyes पर। ठीक है, आप देख रहे हो ना जहाँ पर मैंने अप्लाई किया है। उसके बाद अगेन थोड़ा सा फिनिशिंग दूंगी ऊपर क्रीज लाइन पर। नेक्स्ट गाइज अब मैं यहाँ पर आईब्रो को सेट कर लूँगी एक एंगुलर ब्रश को लेकर, और ये मैंने आईब्रो सेट कर ली है अच्छे से। नाउ मैं यहाँ पर नीचे जो हमारी नीचे वाली आईज़ होती है ना, जहाँ हम काजल लगाते हैं, वहाँ पर भी हम मैं अब सेम ब्राउन शेड को अप्लाई कर रही हूँ जो मैंने अभी अपर आइज़ पे किया था। ठीक है, तो इस तरीके से आ, करने से हमारी आइज़ जो होती हैं वो स्मोकी दिखती हैं। और उसके बाद हम जहाँ पर काजल अप्लाई करते हैं वाटर लाइन पे, वहाँ पर मैंने ब्लू हेवन का काजल यहाँ पर अप्लाई कर दिया है। और आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में एक बहुत अच्छी ट्रिक बताने वाली हूँ कि किस तरीके से आप आईलाइनर आईलाइनर अप्लाई कर सकते हैं। गाइस अगर आप बिगिनर हैं तो मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगी कि आप लिक्विड आईलाइनर अप्लाई करें। आप इस तरीके से जेल आईलाइनर अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारी कंपनीज़ में आता है, मेबलिन में आता है, स्विस ब्यूटी में आता है। और इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, इस तरीके से टेन रुपीज़ का स्टेशनरी से आप पेंसिल ब्रश ले सकते हैं और आप आराम से धीरे धीरे उसको लगाने की प्रैक्टिस करिए। और जेल आईलाइनर से क्या होता है, गलती बहुत ही कम होती है। तो अगर आप बिगनर हैं तो इस तरीके से जेल आईलाइनर को ज़रूर अप्लाई करें। और इसके बाद मैं मस्कारा अप्लाई कर दूँगी अपर लैश लाइन और लोअर लैश लाइन दोनों पे। और यहाँ पर मैंने मिस क्लियर का शेड ज़ीरो टू लिया है, पिंक कलर का शेड है। और मैं अपने क्लाइंट को थोड़ा सा स्माइल करने के लिए बोलूँगी और यहाँ पर ब्लशर अप्लाई कर लूँगी। आप देख सकते होंगे गाइस कि मैंने अभी कुछ भी मतलब अभी लिपस्टिक भी अप्लाई नहीं हुई है, इसके बाद भी makeup कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। आई makeup आप देख सकते हैं। एनीवेज यहाँ पर मैंने फॉरएवर फिफ्टी टू का सन किस्ड हाइलाइटर अप्लाई कर रही हूँ एक फ़ैन ब्रश की हेल्प से। और हाइलाइटर को आप ब्रो बोन पे भी ज़रूर अप्लाई करें, अच्छा लुक आता है। तो ब्रो बोन पे इस तरीके से हाइलाइटर को अप्लाई कर लीजिए। सो गाइस नेक्स्ट जो है अब हम लगाएंगे लिपस्टिक। लिपस्टिक हम मैंने यहाँ पर न्यूड कलर की अप्लाई करवा रही हूँ। और आई makeup में मैंने यहाँ पर फेक आई लैशेज़ भी अप्लाई कर दी है। मतलब मैं शूट नहीं कर पाई किसी कारणवश। और ये देखिए गाइस, ये है हमारे क्लाइंट का फाइनल लुक। और आप देख सकते हैं कि कितने अच्छा makeup निकल कर के आया है और बहुत ही सुंदर इनका आई makeup हुआ था। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो गाइस तो ज़रूर मुझे लाइक का बटन दबा दीजिएगा और अगर आपने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thank you so very much for watching guys. अब मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.